supreme court ने bulldozer action पर रोक लगा दी है और अब इसकी अगली सुनवाई एक अक्टूबर को होनी है। साथ ही supreme court ने कहा है कि अगर कहीं भी bulldozer action होगा तो उससे पहले हमसे परमिशन लेनी होगी। हालांकि, अ, रेलवे स्टेशन हो गया या फुटपाथ हो गया, कहीं भी अगर अवैध बिल्डिंग बनी है तो उनमें ये दिशा निर्देश लागू नहीं किए जाएंगे। लेकिन जब से bulldozer action पर रोक लग गई है तब से हर किसी के मन में ये सवाल है कि जो बुलडोजर उत्तर प्रदेश में न्याय दिलाने के लिए जाना जाता था उस पर रोक आखिर किसकी वजह से लगाई गई है? क्या इसके पीछे मध्य प्रदेश की mohan yadav की सरकार जिम्मेदार है, जिस पे कई राजनीतिक पार्टियों ने सवाल खड़े किए थे? इस पूरे, अ, मामले में विस्तार से चर्चा करने के लिए मेरे साथ प्रकाश जी मौजूद हैं। प्रकाश जी, जिस तरह से supreme court ने बुलडोजर पर कार-, अ, कार्रवाई करी है और अब एक्शन पर उसके रोक लग चुका है, लेकिन इसके पीछे का जिम्मेदार कौन है? इसके पीछे के, अ, जिम्मेदार कौन सी सरकार मानी जा रही है?
देखिए, न्याय में, कानून में व्यवस्था अलग है। हमारे यहाँ न्यायपालिका है, पुलिस है, लोग जाते हैं पुलिस में शिकायत करिए, न्याय आपको कानून देगा। लेकिन बुलडोजर मॉडल जो है ना, वो उत्तर प्रदेश से चला और फिर पूरे देश में फैल गया, जगह जगह इसका इस्तेमाल होने लगा। वो लोग जो अपराधी प्रवृत्ति के थे, जिन पर अपराध का आरोप लगता था, तुरंत bulldozer action होता था। अब इसमें जमीयत उलेमाए हिंद और कुछ और पार्टीज जो हैं supreme court पहुंच गई कि उनको, उन्होंने ये नैरेटिव दिया है supreme court को कि इसमें केवल मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है और इसमें एक तरह से मो-, आ, mohan yadav की सरकार और भजन लाल की सरकार राजस्थान में, इन दोनों का एक तरह से वहां पर उदाहरण दिया गया कि वहां छतरपुर की घटना को लेकर एक मुसलमान का घर गिरा दिया गया, बड़ी सी हवेली, करोड़ों की हवेली थी, उसको जिस तरह से बुलडोज किया गया उसको लेकर के सरकार सवालों के घेरे में आई। और जोधपुर की घटना को लेकर जिसमें दो गैरधर्मी लोगों के बीच, आपस में मजहबी लोगों के बीच लड़ाई होती है, छोटे बच्चों के बीच, और उसमें फिर दूसरे परिवार का बुलडोज घर किया जाता है, बाद में पता लगता है कि वो घर उसका था ही नहीं, वो किराए के घर में रहता था। तो इसमें आपको ये समझना पड़ेगा कि ये ठीक बात है, yogi adityanath जैसे कह रहे थे कि भाई बुलडोजर चलाने के लिए दिल भी चाहिए और दिमाग भी चाहिए, वो चीज़ आप होश में, जोश में होश नहीं खो सकते। जैसे कि जो हमें लगा कि छतरपुर की घटना में शायद वही हुआ है, जोधपुर की घटना में शायद वही हुआ है, कि आपको थोड़ा एनालाइज करना पड़ेगा क्या पॉलिटिकल सिचुएशन है, ऑन ग्राउंड सिचुएशन क्या है, इसके परिणाम क्या हो सकते हैं। अब जो उत्तर प्रदेश में जो कुछ हो रहा था वो अब supreme court ने रोक दिया है, या पूरे देश में जो कुछ हो रहा था। अब इसका एक दूसरा भी पहलू है कि जिन लोगों को उत्तर प्रदेश में या बाकी प्रदेशों में भी अपराधियों का एक सेगमेंट है जो इसी बात से डरा हुआ है कि तुरंत कुछ करो नहीं कि एक पत्थर की कीमत पूरा घर है, सात नस्ल चली जाती है घर बनाने में, अगली सात पुश्तें जो हैं एक पत्थर की कीमत चुकाती रहती है बुलडोजर घर पहुंचने से। और ये जो सेंटिमेंट है ना, ये लोगों से भी जुड़ गया, लोगों को भी लगने लगा कि भाई ये बड़ा अच्छा हो रहा है।
कुछ चीज़ें जो पब्लिक डोमेन में अच्छी होती हैं और लोग अच्छा मानते हैं और उसको बड़ा रिगार्ड करते हैं, बोलते हैं ये इंस्टेंट जस्टिस है। अब जैसे आपका आरजीकर मेडिकल कॉलेज है, न्यायालय करेगा, कोर्ट करेगा, सीबीआई जांच कर रही है, लेकिन लोग क्या कह रहे हैं? लोग ये कह रहे हैं कि प्रिंसिपल को तुरंत लटका दो, जो भी लोग हैं उनको लटकाओ, खत्म करो। तो इस तरह का इंस्टेंट भाव देता है बुलडोजर। वो किसी की हत्या नहीं कर रहा, किसी की मर्डर नहीं कर रहा, लेकिन जो भी लोग क्रिमिनल प्रवृत्ति के हैं उनमें एक भय का भाव तो है बुलडोजर को लेकर के कि कानून शायद 10 साल, 5 साल, 8 साल समय लेगा, लेकिन अगर तुम कुछ किसी चीज में अपराध में पकड़े जाते हो तो बुलडोजर तुरंत जस्टिस देता है। अब सवाल है कि supreme court के इस फैसले के बाद, हालांकि 15 ही दिन की रोक है, उत्तर प्रदेश और बाकी जगहों पे ऐसा ना हो कि जो क्रिमिनल प्रवृत्ति के लोग हैं उनका माहौल बढ़ जाए, क्राइम रेट अचानक से आपको इंक्रीज दिखने लगे, क्योंकि डर है बुलडोजर का लोगों में। अब जो supreme court ने रोका है, supreme court के रोकने का मतलब ये, ये हमारी न्याय व्यवस्था ये कहती है कि सैकड़ों जो गुनहगार हैं वो छूट जाएं, वो चाहे छूट जाएं, लेकिन एक बेगुनाह को सजा नहीं होनी चाहिए। ये हमारा सिस्टम है, उसी सिस्टम को हम लोग आज तक फॉलो कर रहे हैं। और उसी के आधार पर supreme court ने यह भी कहा कि भाई अगर बच्चा दोषी है तो उस आधार पर पिता का घर तो नहीं टूट तोड़ा जाना चाहिए, ये ठीक बात नहीं है। उसी को supreme court एनालाइज कर रहा है। और इस पूरे मामले में देखिए, बुलडोजर केवल उत्तर प्रदेश में चला करता था, योगी जी अपने हिसाब से चलाते थे, और उत्तर प्रदेश के योगी मॉडल के बुलडोजर को उत्तर supreme court ने सराहा भी है, उस पर कभी कोई टिप्पणी नहीं है। ये पूरी कहानी उठी है वो छतरपुर वाली घटना और जोधपुर वाली घटना, इसमें 2-3 पार्टीज और भी हैं जो ये कोर्ट को बता रही हैं कि इसमें एक तरफा कार्रवाई हो रही है, खास धर्म के लोगों को, उनकी संपत्ति को निशाना बनाया जा रहा है।
अच्छा, इन सब में एक बात है कि, अ, सीएम mohan yadav का नाम भी सामने निकल के आया है। बीते दिनों जो भी घटना हुई, चाहे वो रीवा की घटना आप ले लीजिए, चाहे सागर की घटना ले लीजिए, जिस तरह से पहले उत्तर प्रदेश में cm yogi का बुलडोजर लोग कहते थे, लेकिन बीते दिनों वैसे कहने लगे कि अब मध्य प्रदेश में जो है मोहन, mohan yadav का बुलडोजर गरज रहा है। क्या इसके पीछे इसका भी, अ, इनकी सरकार भी कोई कहीं जिम्मेदार है? क्योंकि जब से ये घटना हुई तब से कई राजनीतिक पार्टियां इनके खिलाफ हो गई थी।
राजनीतिक तौर पर आपको ये समझना पड़ेगा कि कोई भी काम आप जो कर रहे हो उसका क्या परिणाम हो सकता है। अब ये बात न्यायालय में चला गया, ठीक है ना, yogi adityanath को लेकर अभी तक कोई टिप्पणी नहीं है, लेकिन आपको एक दूसरा पहलू भी देखना पड़ेगा। क्या बुलडोजर पर एकदम रोक है? क्या अपराधी एकदम बेपनाह जो चाहेंगे कर सकते हैं यूपी में या देश के बाकी राज्यों में? तो एक और चीज कही है supreme court ने, रेलवे की जमीन अगर कब्जाए हो, रोड पर अगर कब्जा किए हो, सार्वजनिक संपत्ति पर अगर कब्जा है, बुलडोजर चलता रहेगा।
मतलब दोनों ही बात है। इसमें वो आरोप है कि मतलब मान लीजिए जैसे शहजाद का घर गिरा या मोइद वाली जो कार्रवाई थी, अगर वो जमीन अवैध नहीं है और अपराध के आधार पर आपने किसी अपराधी का घर गिराया, वो नहीं करना है। लेकिन अगर तुम गुंडे हो, मवाली हो, बदमाश हो, माफिया हो, सरकारी जमीन पर तुम्हारा कब्जा है, चाहे जितना बड़ा महल ताजमहल बना लो, इन पंद्रह दिनों में भी वो ताजमहल ढहता रहेगा। और मैं आपको बता देता हूं कि ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है कि उत्तर प्रदेश में इन पंद्रह दिनों में आपको तमाम अवैध कब्जे जो सार्वजनिक संपत्ति पर, मतलब सरकारी संपत्तियों पर, सरकारी जमीनों पर जो लोग कब्जा किए बैठे हैं, रोड हो, रेलवे की संपत्ति हो, फुटपाथ हो, आपको बुलडोजर चलता दिख जाएगा। तो बहुत कूदना नहीं है, बात ये कह रहा हूं कि बहुत कूदना नहीं है, उछलना नहीं है। इसमें बचा वो है, आप अपराधी प्रवृत्ति के हैं, आपकी निजी संपत्ति है, आप पंद्रह दिन के लिए सुरक्षित हैं। लेकिन आप अपराधी हैं, आप कब्जाधारी भी हैं, आपको कब्जाने का बहुत शौक है, तो supreme court ने बहुत स्पेसिफिकली कहा है अलग से कि जो सरकारी जमीनों पर अवैध कब्जा है उसको लेकर हो रही बुलडोजर कार्रवाई पर कोई रोक नहीं है। तो ये डिफरेंस करना और ये समझना बड़ा जरूरी है कि जो शहजाद वाली कार्रवाई थी, क्या उसके जम, उसका जमीन अवैध था, वो एमपी सरकार बताएगी। ये जो इंस्टेंट हो रहा है इस पर रोक है। लेकिन आमतौर पर जो जैसे आप इंक्रोचमेंट देखते हैं सड़कों पर, फुटपाथों पर, या और भी सरकारी जमीन, रेलवे की जमीन को लेकर कितनी सारी की कहानियां आती हैं हमारे पास, उन सब पर अगर सरकार अगर इन पंद्रह दिनों में चाहे तो जबरदस्त कार्रवाई शुरू कर सकती है। ऐसा ना हो उत्तर प्रदेश में अब सरकार यही ढूंढे कि पता करो सरकारी जमीन पर कौन कौन कब्जा किए बैठा है, तो खाली कराते हैं। लखनऊ में ऐसा एक पूरा मोहल्ला खाली करा दिया अभी कुछ दिनों पहले yogi adityanath ने। तो ये हो सकता है नंदनी।
जिस तरह से आपने प्रकाश जी शुरुआत में कहा था कि जोश में होश नहीं खोना चाहिए, और जिस तरह से फिर yogi adityanath के बुलडोजर की बात होने लगी थी, एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूंगी कि क्या आपको लगता है कि yogi adityanath ने उत्तर प्रदेश में कभी जोश में होश ऐसे बुलडोजर चला के खो दिया हो? क्या कार्रवाई सही थी या गलत थी बुलडोजर की?
ये तो न्यायालय बताता है नंदनी, हमारे यहाँ बताने का कहाँ है।
नहीं, जितनी भी घटनाएं उत्तर प्रदेश,
हमारे यहाँ क्या है कि पब्लिक सेंटिमेंट पे बात होती है। अब वो अतीक की प्रॉपर्टी हो या मुख्तार की प्रॉपर्टी हो, जब उनके खिलाफ सरकार ने कार्रवाई की तो एक मेजर सेंटिमेंट पूरे देश में मैसेज यही गया कि ये तो अपराधी लोग हैं। कौन लोग हैं वो? माफिया हैं, अपराधी हैं, हत्यारे हैं। तो उन पर हो रही कार्रवाई के लिए पब्लिक भी साथ में थी कि ये सरकार बड़ा अच्छा कर रही है। लेकिन अभी जो रोक लगा है supreme court का, वो अलग तरीके के मामले को लेकर है। जैसे मोहित का घर है, शहजाद का घर है या और भी किसी की जो पर्सनल प्रॉपर्टीज हैं उस पर कार्रवाई रोकी गई है। सार्वजनिक संपत्ति सरकार चाहेगी तो अभी जितनी अपनी जमीन है और उन पर अवैध कब्जा है तो अभी पंद्रह दिन भी चलता रहेगा बुलडोजर, उसमें क्या है। कह दिया है कि अवैध कब्जों को लेकर हमारा कोई वो नहीं है, कोई टिप्पणी नहीं है, उस पर सरकार अपनी अपनी लाइन ले सकती है।
तो खैर, जिस तरह से अब इस bulldozer action पे एक अक्टूबर को पता चलेगा कि अब ये जो रोक लगी है, ये रोक की तारीख जो है आगे बढ़ती है या पंद्रह दिन जिस तरह से दिन है ये यहीं पे इसकी कार्रवाई रोक दी जाती है। और जिस तरह से उत्तर प्रदेश में बुलडोजर न्याय दिलाते आया है।
और एक और बात नंदिनी, कि mohan yadav हो या bhajan lal sharma या बीजेपी के कोई भी नेता, वो लोग yogi adityanath के तौर तरीकों को फॉलो तो कर रहे हैं, लेकिन वो ये नहीं सीख रहे हैं कि योगी जी जब कौन सा शॉट किस हिसाब से मारते हैं। छक्का मार रहे हैं तो उसकी क्या टाइमिंग है, पुल शॉट मार रहे हैं तो क्या टाइमिंग है, कवर ड्राइव की क्या टाइमिंग है। वो टाइमिंग सीखना बड़ा जरूरी है। नहीं टाइमिंग सीखेंगे तो ऐसे ही कोई पर्चा लेके supreme court में चला जाएगा, वो हो गया ना। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप लोग सीख रहे हो ये अच्छी बात है, लेकिन पूरी बात सीखो।
यो cm yogi adityanath का एक बयान था, प्रकाश जी मैं आपको बताऊं, उन्होंने कहा था कि उत्तर प्रदेश में अगर कोई अपराधी अपराध करेगा तो या तो उसे अपराध छोड़ना होगा या फिर दुनिया छोड़ देनी होगी। जैसा आपने कहा कि yogi adityanath से टाइमिंग सीखना चाहिए कि कहाँ पे जाकर के उनका बुलडोजर चलता है, और उत्तर प्रदेश में जितने भी बुलडोजर चलाए गए हैं या जितने भी मुद्दों पर बुलडोजर चलाए गए हैं, मुझे तो नहीं लगता कि वो गलत जगह चलाए गए थे। डर उन लोग को लगा है जिन्होंने खुद गलत काम किए हुए, अब उनको पता है कि
और देखो ना कि अभी तक उत्तर प्रदेश के मामले को कोई लेकर कोर्ट भी नहीं गया। कोर्ट कौन लोग जाएंगे? अब जिसका घर टूट रहा है वो जान रहा है कि गलत जमीन पर बना हुआ है, जमीन का पेपर नहीं है, कागज नहीं है, सरकार को भी पता लग गया, सरकार तोड़ दी। अब जो लोग उचित रहेंगे वो जाएंगे ना कोर्ट में, कि जाएं कोर्ट में। तो उत्तर प्रदेश के बुलडोजर पर कोई नहीं गया है कोर्ट में। ये एक सार्वजनिक तौर पर अलग-अलग राज्यों का मामला लेकर के कुछ लोग गए हैं। इसमें मेन पार्टी है जमीयत उलेमाए हिंद, जिसको लगता है कि इस देश के मुसलमानों को बुलडोजर के जरिए निशाना बनाया जा रहा है अलग-अलग राज्यों में।
तो अब इस केस में आगे क्या होता है ये देखने वाली बात होगी। आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय बता सकते हैं कि आज supreme court ने जो bulldozer action पर रोक लगाया है, क्या वो सही था या गलत था।